नमस्कार दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल गौतम ज्ञान सागर में। मैं आपके साथ ANIL SHARMA और हम कर रहे थे Reasoning. देखिए Reasoning में आज हम लोग सीरीज नाम का टॉपिक करेंगे। सीरीज देखिए हमारे पास बेसिकली Reasoning में भी होती है, हमारे पास मैथमेटिक्स में होती है, दोनों के अंदर हमारे पास होती है। अब देखते हैं हम इस टॉपिक को करके स्टार्ट करते हैं कि सीरीज में हमारे पास क्या-क्या चीज कैसे कैसे हमसे पूछी जाती है, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, देखिए मेनली अगर हम बेसिक से अगर सीरीज की बात करें तो देखिए सीरीज हमारे पास मेनली सिर्फ ही पांच टाइप की सीरीज होती है। जैसे सबसे पहले टाइप की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले जो टाइप के हमारे पास जो सीरीज आती है वो डिफरेंस बेस्ड आती है जी। किस बेस आती है? Difference based. डिफरेंस बेस्ड का मतलब क्या है हमारे पास? अंतर, अंतर बेस्ड आती है जी। अंतर पर हमारे पास सीरीज लिखी होती है कि उसको अंतर से हमारे पास सीरीज सॉल्व करनी होती है। जैसे क्या है, मैंने लिखा पांच, फिर मैंने लिख दिया आठ, फिर मैंने लिख दिया चौदह, फिर मैंने लिख दिया तेईस, ठीक है, फिर मैंने लिख दिया, हम्म, कितना लिखे, ठीक है, अगला ले लिया मैंने पैंतीस, तो अगले वाला क्या आने वाला है, चलिए लिख दिया जी। अब देखिए हमारे पास अंतर जब मैंने लिख दिया तो अंतर के हिसाब से मेरी सीरीज सोल्व करने का देखिए पहले तीन जुड़ा, फिर छह जुड़ा, फिर नौ जुड़ा, फिर मेरे पास बारह जुड़ा। अब मेरे पास पंद्रह जुड़ने के बाद जो अगला नंबर आएगा वो मेरे पास क्या आने वाला है, फिफ्टीन नंबर आने वाला है, पचास नंबर मेरे पास आने वाला है। ठीक है, यानी जो बीच में जुड़ने वाली संख्याएं थी, तीन जुड़ा तो आठ मिला, यहां छह जुड़ा तो चौदह मिला, चौदह में नौ जुड़ा तो मेरे पास तेईस मिला, तेईस में मैंने बारह जोड़ा तो पैंतीस मिला, पैंतीस में पंद्रह जोड़ा तो मुझे पचास मिलने वाला है। ये मेरे पास अंतर बेस्ड मेरी एक सीरीज है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हम लोग दूसरे टाइप की सीरीज। अब वो दूसरे टाइप की सीरीज क्या है, दूसरे टाइप की जो सीरीज आती है वो हमारे पास आती है जी स्क्वायर बेस्ड। अब स्क्वायर बेस्ड क्या होती है, मतलब हमारे पास सिंपली स्क्वायर लिखे होते हैं। स्क्वायर कैसे लिखे होते हैं हमारे पास, जैसे हमें दिया जी एक सौ तिरालीस, फिर हमारे पास दे दिया जी एक सौ अड़सठ, फिर हमारे पास दे दिया जी एक सौ पिचानवे, ठीक है, फिर हमारे पास दे दिया 224। चलिए फिर मैं क्वेश्चन मार्क ही लिख देता, क्वेश्चन मार्क। देखिए ये क्या हमारे पास 12 का वर्ग है और उसमें से एक कम कर दिया। 12 का वर्ग 144 होता है, 144 में से अगर मैं एक कम करता हूं तो मेरे पास क्या मिलता है, मुझे 143 मिलता है। फिर 13 का वर्ग, 13 का वर्ग होता है मेरे पास एक सौ उनहत्तर, उसमें से मैं एक कम कर दूं तो मेरे पास 168 मिल जाएगा। फिर 14 का वर्ग मेरे पास क्या होता है जी 196, उसमें से एक कम कर दूं तो मेरे पास 195 मिल जाएगा। फिर 15 का वर्ग मेरे पास होता है 225, और 225 में से अगर एक कम कर दूं तो मुझे कितना मिलने वाला है, 224 मिलने वाला है। तो ये हमारे पास पैटर्न था। अब क्या बनने वाला है, 16 का वर्ग, 16 का वर्ग कितना होता है जी हमारे पास 256, उसमें से एक कम कर दूं तो मुझे कितना मिलने वाला है, 255 मिलने वाला है। वर्ग मैं आपको सिखा चुका हूं, वर्ग वाला तरीका जेन्युइन तरीका है जी। आप एक बार वर्ग निकालने का 1 से 100 तक वाला वीडियो देखिए, देखते ही आपको वर्ग निकालने आ जाएंगे। ठीक है, ये फिलहाल हमारे पास ये वर्ग बेस्ड वाली सीरीज थी। ठीक है, तो हमारा इसका नेक्स्ट आंसर क्या आएगा, 255 यानी 255 इसका राइट आंसर आने वाला है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टाइप की तरफ। नेक्स्ट टाइप की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास आता है क्यूब बेस्ड वाला। अब वो क्यूब बेस्ड क्या होती है हमारे पास, मतलब क्यूब लिखे होते हैं, उन क्यूब को सोल्व करना होता है। कैसे, जैसे मुझे दिया कि चलिए जीरो से स्टार्ट करता हूं। जीरो लिखा, फिर मैंने छह लिखा, फिर मैंने लिखा जी चौबीस, फिर मैंने लिखा साठ, फिर मैंने लिखा एक सौ बीस, फिर मैंने लिखा दो सौ दस, और अब अगले वाला क्या आने वाला है। अब देखिए क्या चीज आई हमारे पास। ये हमारे पास एक के घन में से एक माइनस कर रखा है, ये दो के घन में से दो माइनस कर रखा है, ये तीन के घन में से तीन माइनस कर रखा है, ये चार के घन में से चार माइनस कर रखा है, ये पांच के घन में से पांच माइनस कर रखा है, ये छह के घन में से छह माइनस कर रखा है। अब क्या करेगा वो सात के घन में से सात माइनस कर देगा, मतलब तीन सौ तिरालीस में से सात माइनस करते हैं तो मुझे मिलते हैं तीन सौ छत्तीस। क्या मिलते हैं मुझे, तीन सौ छत्तीस मिलता है। तो हमारे पास राइट आंसर क्या रहेगा, हमारे पास तीन सौ छत्तीस वाला इसका राइट आंसर रहेगा। मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन मार्क की जगह क्या चीज आने वाली है। ठीक है जी, चलिए अब बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ कि अगला टाइप हमारे पास क्या है। फोर्थ टाइप की अगर मैं बात करूं तो वो हमारे पास आती है जी मल्टीप्लाई बेस्ड।
मल्टीप्लाई बेस्ड। अब मल्टीप्लाई बेस्ड मतलब एक लिखा है, तीन कर दिया, ठीक है, फिर पंद्रह कर दिया, फिर 105 कर दिया, फिर 945 कर दिया। अब अगला हमारे पास क्या आने वाला है ये मुझसे पूछने वाला है। देखिए तीन से मल्टीप्लाई किया तीन मिला, पांच से मल्टीप्लाई किया पंद्रह मिला, सात से मल्टीप्लाई किया 105 मिला, नौ से मल्टीप्लाई किया 945 मिला। अब ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो मुझे क्या मिलने वाला है, ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो मुझे मिलने वाला है जी पांच नौ, और ये मुझे कुछ मिलने वाला है, शायद यही मिलेगा, बिल्कुल यही वाला आएगा जी हमारे पास। ठीक है जी, बिल्कुल एक्यूरेट है। दस, ठीक है, नौ सौ पैंतालीस, फिर यहां पर मैंने नौ सौ पैंतालीस लिख दिया, पांच नौ तेरह, और ये मेरे पास दस, देखिए दस तीन सौ पिचानवे। मैंने इसको ग्यारह से इतना जल्दी मल्टीप्लाई कैसे किया, इसकी वीडियो भी मैं आपको एक डालकर जरूर दूंगा कि कैसे किया जाता है इसको इजीली। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अब हमारा राइट आंसर क्या रहना है, दस तीन सौ पिचानवे वाला रहेगा। अगले टाइप की अगर मैं बात करूं तो वो मेरे पास होता है जी डिवाइड बेस्ड, मतलब भागफल पर निर्धारित हमारे पास होती है। और वो भागफल पर निर्धारित पर कैसे हमारे पास मुझे दे रखा है, जैसे जी सबसे पहले मुझे दिया सौ बावन अट्ठाईस सोलह दस, अगले वाला मुझे क्या मिलने वाला। देखिए सौ का आधा पचास और दो जोड़ दो तो बावन मिल जाएगा, बावन का आधा छब्बीस और दो जोड़ दो तो क्या मिलेगा अट्ठाईस, अट्ठाईस का आधा चौदह तो दो जोड़ दो तो कितना मिलने वाला है सोलह, सोलह का आधा आठ, दो जोड़ दो तो कितना बनने वाला है दस, दस का आधा पांच तो दो जोड़ दो तो कितना बनने वाला है मेरे पास सात, कितना मिलेगा सेवन नंबर मुझे मिलने वाला है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, सेवन हमारा राइट आंसर रहेगा। ठीक है जी, चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ की। नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे क्या पूछा गया है, ठीक है, चलिए देखते हैं जी हमारे पास क्या है क्या नहीं। चलिए अब हमारे पास देखो मैंने बताया था आपको पांच टाइप तो हमारी हो गई है। अब देखिए जो नेक्स्ट जो टाइप आती है हमारे पास टाइप नहीं होती वो, जैसे मैंने आपको पांच टाइप बताई, कौन कौन सी टाइप बताई एक बार मैं उनका थोड़ा सा रिव्यू दे देता हूं कि मैंने पांच टाइप आपको क्या क्या बताई। पहले वाले बताई कि सीधा सीधा डिफरेंस बेस्ड मतलब अंतर बेस्ड होती है, ठीक है, डिफरेंस बेस्ड। दूसरी जो बताई मैंने आपको वो बताई हमारे पास मल्टीप्लाई बेस्ड, तीसरी जो टाइप बताई वो मैंने आपको बताई डिवाइड बेस्ड। चौथी जो टाइप बताई वो मैंने आपको स्क्वायर बेस्ड, और एक पांचवी जो टाइप बताई वो मैंने आपको बताई क्यूब बेस्ड। ये मैंने आपको पांच टाइप हम मैंने आपको बताई है। आगे वाली जो टाइप होती है वो टाइप नहीं होती, इन्हीं का ही पार्ट होता है। वो पार्ट कैसे होता है, अब मैं मल्टीप्लाई के साथ अगर मैं प्लस कर दूं है तो वो मल्टीप्लाई का ही, लेकिन उसका एक अलग से पार्ट बन गया। ऐसे अगर मैं मल्टीप्लाई के साथ अगर मैं माइनस कर देता हूं तो वो भी इसका एक पार्ट बन गया। एक एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग। क्या एग्जांपल बना हमारे पास मल्टीप्लाई के लिए, जैसे मुझे दिया एक, ठीक है, फिर यहां मुझे लिख दिया तीन, ठीक है, फिर मेरा यहां पर लिख दिया ग्यारह, ठीक है, फिर हमारे पास दे दिया छप्पन, छप्पन थोड़ा सा गलत लिख दिया मैंने यहां पर। फिर अगर हमने यहां लिख दिया छप्पन नहीं, इसमें लिख दो आप, हाँ ठीक है, ये लिख दो उनसठ, ठीक है। अब यहां से समझिए इसको कि भाई क्या चीज मैंने लिखी, क्या लिखा, दो गुना कर कर मैंने एक जोड़ दिया था, फिर मैंने क्या किया, तीन गुना कर कर दो जोड़ा था उसके अंदर, फिर मैंने क्या किया उसके अंदर पांच गुना कर कर कितना जोड़ दिया जी, अच्छा तीन जोड़ना चाहिए था, अट्ठावन आना था भाई, उनसठ की बजाय अट्ठावन लिख लीजिए। ये चीज हमारे पास थी। वैसे चार भी चल जाएगा, वो चार चलने वाला बताता हूं कि चार वाला क्या था हमारे पास, चार भी चल जाएगा। आप इसको क्या लिख सकते हो, मैं यही लिख रहा हूं, इसको मैं चार ही जोड़ रहा हूं, ठीक है, चार जोड़ा मैंने, ये चार जोड़ा। अब क्या होने वाला है वो देखते हैं। देखिए मल्टीप्लाई होने वाली संख्या है ना, वो प्राइम नंबर मल्टीप्लाई हो रहा है। अब आप कहोगे दो के बाद तीन, तीन के बाद चार आना चाहिए था, ये तो सीरीज सीरीज गलत नहीं थी जी। जो मैंने मल्टीप्लाई जानबूझ के मल्टीप्लाई किए थे, वो मल्टीप्लाई होने वाली कहानी क्या थी मेरे पास, प्राइम नंबर की थी। सबसे पहला प्राइम नंबर दो आता है, दो के बाद तीन आता है, फिर पांच आता है, अगले वाला प्राइम नंबर सात आएगा। सात से मल्टीप्लाई करके आठ जोड़ देना है। अब आप बोलोगे ये क्या तरीका आठ जोड़ने वाला, ये तरीका ये है जी, इसका दुगना कर दो, फिर इसका दुगना कर दो, फिर इसका दुगना कर दो, मतलब जुड़ने वाली संख्या हर बार डबल होती जा रही है। तो ये हमारे पास पैटर्न बन जाएगा। अब इसको इसे गुना करेंगे तो मेरे पास कितना बनेगा हमारे पास जी, ये बनने वाला है 413 प्लस में 8 मतलब 421, यही 413 ही बनेगा ना इसका, तिरसठ छह पैंतीस और छह कितना होता है इकतालीस, ठीक है बिल्कुल सही है जी। 421 मेरा नेक्स्ट नंबर बनने वाला है। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या बनेगा जी, 421।
ये मेरे पास था पैटर्न कि इसी से टाइप निकल जाती है, मतलब वो मल्टीप्लाई ही टाइप होती है, बस उसका प्लस माइनस करनी चीजें शुरू कर देता है। ऐसे डिवाइड के साथ डिवाइड प्लस कर देता है, डिवाइड माइनस कर देता है, ऐसे स्क्वायर के साथ प्लस कर स्क्वायर के साथ माइनस कर देता है, ऐसे क्यूब के साथ प्लस क्यूब के साथ माइनस कर देता है। मतलब वो टाइप हमें बहुत सारी दिखाई देने लगा, लेकिन एक्चुअल में टाइप तो पांच ही है, पांच टाइप से बाहर की तो कोई सीरीज होती ही नहीं। तो वही चीज मैंने आपको बताया कि पांच टाइप से बाहर की कोई सीरीज नहीं है, सारी सीरीज इन्हीं पांच टाइप के अंदर रह जाती है, बस जस्ट इसके आगे से आगे इनके पार्टीशन पार्टों में डिवाइड कर दिया जाता है कि कौन कौन सा इसका पार्ट रहने वाला है। ठीक है, चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, कुछ मैं क्वेश्चन लिख देता हूं आपको, क्वेश्चन के हिसाब से फिर आप करते हैं जी क्या करने वाले। चलिए पहला क्वेश्चन मैं लिखूं तो मुझे दे रखा है 19, 9, 28, 37, फिर 65, और फिर मुझसे पूछता है कि नेक्स्ट क्या आने वाला है। अब देखिए पेपर में कोई टाइप बता के तो आएगी नहीं, बिना टाइप बताए आई है, तो मैंने ये चीज लिखनी है कि बिना टाइप अगर मुझे आ गई तो मुझे करना क्या है। चलिए सबसे पहला हमारे पास, अब जब मुझे टाइप पता ही नहीं है तो आपने कुछ नहीं करना, इन पे डिफरेंस वाली चीजें अप्लाई करनी शुरू कर देनी है कि डिफरेंस अप्लाई कर दो, फिर हमारा आंसर देखिए कि क्या आता है क्या नहीं आता। ठीक है, देखिए हमारे पास क्या पता, यहां से देखिए हमारे पास सबसे पहले क्या हुआ, यहां से अगर मैं इसके अंदर 28 जोड़ दूं तो मुझे 65 मिलने वाला है। सीरीज का यही तरीका है, सीरीज को बैक से स्टार्ट कर दीजिए। और बैक से कैसे, मतलब ये वाला नंबर है इससे बना है, मतलब कैसे आया होगा, 28 जुड़कर आया था। ये वाला नंबर इससे आया, मतलब क्या जुड़ के आया, 9 जुड़ के आया। और ये वाला जो नंबर है इससे आया, मतलब क्या जुड़ के आया, 19 जुड़ के आया। मतलब सीरीज ही समझ में आ गई। 19 और 9 को जोड़ता हूं तो मुझे 28 मिलता है, 9 और 28 को जोड़ता हूं 37 मिलता है, 28 और 37 को जोड़ता हूं 65 मिलता है, इन दोनों को जोड़ता हूं तो मुझे 102 मिलता है। यही बात है, लास्ट वाले दो नंबर को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारे पास आंसर आ रहा है कि क्या उसका आंसर बनने वाला है। लास्ट वाले दो नंबर, इन दोनों को जोड़ा 28, इन दोनों को जोड़ा फिर 37, उन दोनों को जोड़ा 65, 65 और 37 को जोड़ते हैं तो हमारे पास कितना बनने वाला है, 102। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका, अच्छा 102 रहेगा। चलिए नेक्स्ट सीरीज की बात करते हैं कि नेक्स्ट सीरीज हमारे पास क्या है। नेक्स्ट सीरीज दे रखी है मुझे 49, 46, 43, 40, क्वेश्चन मार्क, 34, ये मुझे दे रखी है। अब मैंने इसके साथ क्या करना है क्या नहीं करना। देखिए सारे तीन तीन कम होते जा रहे हैं, ये तीन कम हुआ, ये तीन कम हुआ, इसमें तीन कम कीजिए तो आप कित, आपका कितना बनने वाला है हमारा सैंतीस, और सैंतीस में तीन कम करता हूं तो मुझे कितना मिलेगा हमारे पास चौंतीस मिलेगा। मतलब सीरीज तो बिल्कुल आसान थी, सिर्फ ही सिर्फ डिफरेंस बेस थी कि तीन तीन का डिफरेंस किया जा रहा है तो हमारे पास नेक्स्ट नंबर आए जा रहा है। ठीक है, चलिए बढ़ते हम नेक्स्ट की तरफ कि नेक्स्ट हमारे पास क्या है। नेक्स्ट की बात करूं तो मुझे दे रखा है 1728, फिर मुझे दे रखी है जी 864, फिर दे रखा है 432, फिर मुझे दे रखा है 216, और अगले वाला क्या आएगा ये चीज मुझसे पूछी गई है। सीरीज लिखते वक्त दो चीजें ध्यान में आई थी। जब मैं सीरीज लिख रहा था तो मुझे एक चीज पता लगी कि सीरीज आधी होते, ये नंबर अगले वाले आधे होते जा रहे हैं। देखिए इसका हाफ है क्या अगले वाला, 1728 का अगर आधा करता हूं तो भाग जाएगा 8 पर 16, फिर 6, फिर 4, फिर इसको अगले वाले को भी 2 से भाग कर दो, कितना बनेगा 4 3 2, फिर इसको भी 2 से भाग कर दो, कितना बनेगा 216, और अगले वाले को 2 से भाग कर दूंगा तो क्या बनेगा मेरे पास 108। तो नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आने वाला है, 108 आने वाला है कि वो 108 हमारे पास क्या है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, अगले क्वेश्चन मुझे दे रखा है 46, 41, फिर हमारे पास देखा 35, फिर मुझे देखा 30, फिर क्वेश्चन मार्क 19 और 13। ये मुझे दे रखा है कि क्या है और क्या नहीं है। देखिए क्या चीज पता लगी, 46 से 41 आया मतलब 5 कम कर दिया, फिर ये आया मतलब 6 कम कर दिया इसमें, फिर 5 कम कर दिया। अब एक बार 6 कम करके देखिए मुझे कितना मिलता है। 6 कम करता हूं तो मुझे कितना मिलता है 24, और 24 में 5 कम करता हूं तो 19, 19 में फिर 6 कम करता हूं तो मुझे 13 मिलता है। मतलब क्या है, एक बार 5 कम हो रहा है, एक बार 6 कम हो रहा है, एक बार 5 कम हो रहा है, एक बार 6 कम हो रहा है, ये चीज बन रही है। इसके अलावा इसके अंदर एक और पैटर्न है, उस पैटर्न को बताइए कि क्या चीज चल रही है। वो पैटर्न बताता हूं क्या है। एक नंबर को छोड़कर तीसरे वाला नंबर छोड़ लो, एक नंबर ले लो। 46 से मैंने 35 लिया मतलब 11 कम हो गए।
35 से मैंने 11 कम किया मतलब 24 हो गए, 24 में मैंने 11 कम किया तो 13 हो गए, ये चीज थी। ऐसे यहां पर थे, 41 में से 11 कम किया 30 हो गया, 30 में से 11 कम किया 19 हो गया। एक छोड़कर एक नंबर वाला पैटर्न भी लगा सकते हो और वो भी हो सकता है। मतलब एक सीरीज के अंदर दो दो पैटर्न हमारे पास लग रहे हैं, दोनों पैटर्न हमें समझ में आ गए होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे क्या पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो अगला क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है जी, आज पीपीटी नहीं खुल पाई इसलिए मैं ऐसे करवा रहा हूं, पीपीटी खुल जाती है तो सामने सीधे हम सीधे सीधे करते तो आपके सामने सीरीज हो जाती। नेक्स्ट मुझे दे रखा है seven, fourteen, seventeen, twenty one, twenty four, twenty eight, thirty one, ये मुझे दे रखा है। समझ में आई गई होगी, है ना? क्या चीज लग रही है, दो दो पैटर्न इसके अंदर भी। देखिए तीन जुड़ा चार जुड़ा, तीन जुड़ गया चार जुड़ गया, तीन जुड़ गया चार जुड़ने के बाद क्या आने वाला है नेक्स्ट हमारे पास 35 आने वाला है। क्या आएगा? 35 आएगा। दूसरा पैटर्न मैंने बोला क्या हो सकता है, एक छोड़कर एक सात सात सात, तो ये वाला पैटर्न भी हमारे पास है, एक छोड़कर एक भी पैटर्न हम लोग इसको फॉलो करा सकते हैं। दो दो चीजें हमारे पास चल रही है, एक छोड़कर एक वाली और सीधा एक एक नंबर से भी हमारे वाली कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की कि अगला क्वेश्चन मुझसे क्या पूछा। अगले क्वेश्चन की बात करूं तो मुझे दे रखा है 108, 104, 100, फिर मुझे दे रखा है 96, फिर 92, फिर अगले वाला क्या है। समझ में ही आ गया, चार चार कम हो रहे हैं हमारे पास। अगर चार कम होंगे तो मुझे कितना मिलेगा, डबल एट यानी 88 मिलने वाला है। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, 88 वाला रहेगा। नेक्स्ट की बात करें, 9, 13, 18, 9, 13, 18, 24, 31, अगले वाला क्या आएगा। देखिए क्या पैटर्न लगा, चार बढ़ गया, पांच बढ़ गया, छह बढ़ गया, फिर सात बढ़ गया, अब आठ बढ़ जाएगा। आठ बढ़ने के बाद मेरे पास आंसर क्या आने वाला है, 39 इसका आंसर बनने वाला है। क्या आंसर बनने वाला है इसका, 39 इसका आंसर बनने वाला है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट सीरीज की तरफ। नेक्स्ट सीरीज हमारे पास क्या है, नेक्स्ट सीरीज मुझे दे रखी है 192, 192, एक सौ छियासी, फिर एक सौ अस्सी, फिर एक सौ चौहत्तर, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर एक सौ बासठ, ये मेरे पास बनी। तो देखिए क्या चीज हो रही है हमारे पास, शायद छह छह कम हो रहे, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। यहां छह कम कर दो बस, छह कम करो तो कितना बनने वाला है हमारे पास, 168 बनने वाला है, एक सौ अड़सठ, और छह कम करें फिर एक सौ बासठ मिल जाएगा। हर एक सीरीज में छह छह कम हो रहे हैं तो छह वाला हमारा पैटर्न लग जाएगा। चलिए अगले वाले की बात करते हैं। अगला हमारे पास क्या दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं बात करूं तो दे रखा है नेक्स्ट हमारे पास नौ अट्ठाईस, नौ अट्ठाईस, छियासी, दो सौ इकसठ, और अगले वाला जो हमारे पास नंबर दे रखा है सात सौ सतासी, और क्वेश्चन मार्क मुझे दे रखा है कि क्या आने वाला है। मजा तो अब आएगा इस क्वेश्चन करने में कि क्या है क्या नहीं। देखिए ये मल्टीप्लाई का है, अब वो मल्टीप्लाई मुझे कैसे पता लगती है, जब कोई छोटा नंबर है वो दो तीन स्टेप में बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है, तो मतलब ऐसा कब होता है जब ब्याज पे ब्याज लगता है, मतलब मल्टीप्लाई पे मल्टीप्लाई होती जाती है, वो तब होता है। तो यहां पर भी वही चीज हुई है हमारे साथ। यहां देखिए इसका तीन गुना कर दिया सत्ताईस और एक जोड़ दिया मेरे पास अट्ठाईस, इसका तीन गुना कर दिया चौरासी और दो जोड़ दूं तो छियासी, इसका तीन गुना कर दूं तो मेरे पास कितना बनता है दो सौ अट्ठावन बनेगा भाई, तीन जोड़ दिया। फिर हमारे पास इसका तीन गुना करते हैं तो हमारे पास बनता है तीन सौ तिरासी, फिर चार जोड़ दिया। अब इसके तीन गुने में मैं पांच जोड़ दूंगा, पहले तीन गुना कीजिए तो सही। चलिए करते हैं, सात या इक्कीस, चौबीस और दो कितना बना हमारे पास छब्बीस, फिर दो किया इक्कीस और दो कितना बन गया हमारे पास तेईस, ये बना तेईस इकसठ प्लस में पांच यानी तेईस छियासठ। क्या बना हमारे पास टू थ्री डबल सिक्स हमारे पास आंसर बना तेईस छियासठ, इसका राइट आंसर बन जाएगा। तीन गुना किया सात या इक्कीस, दो, चौबीस और दो छब्बीस हो गया, फिर दो बना सात या इक्कीस और तेईस हो गया, तेईस इकसठ में पांच जोड़ता हूं तो तेईस छियासठ हमारे पास राइट आंसर बन जाता है। चलिए नेक्स्ट सीरीज की तरफ बढ़ते हैं। हमारे पास नेक्स्ट सीरीज हमारे पास क्या दे रखी है, अगली सीरीज की मैं बात करूं तो अगली सीरीज मुझे दे रखी है जी एक सौ बावन, वन फिफ्टी टू, एक सौ चौसठ, वन सिक्सटी फोर, एक सौ छिहत्तर, एक सौ अट्ठासी, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर मुझे दे रखा है दो सौ बारह।
ये मुझे दिया हुआ है कि देखना इसके अंदर क्या है क्या नहीं। चलिए देखो जी हमारे पास क्या चीज पता लगी। पहले इसमें जोड़ते हैं हमारे पास, देखिए कितना जोड़ते हैं, चौदह जोड़ते हैं, एक सौ चौसठ मिल जाती है। फिर हम लोग बारह जोड़ते हैं तो मुझे एक सौ छिहत्तर मिल जाता है। ये भी बारह था, यहां पर बारह जुड़ा तो एक सौ चौसठ, बारह जुड़ा, फिर बारह जुड़ा तो एक सौ अट्ठासी, फिर बारह जुड़ा तो हमारे पास कितना बना टू जीरो जीरो, ठीक है, दो सौ हमारे पास बना जी। हर एक में बारह बारह जुड़कर अगले वाला नंबर आ रहा है, तो हमारे पास दो सौ एक सौ अट्ठासी में बारह जुड़ता है तो दो सौ, और दो सौ बारह जुड़ेगा तो दो सौ बारह हमारे पास मिल जाएगा जी। ये हमारे पास पैटर्न चल रहा है कि हर बार क्या जुड़ रहा है, बारह जुड़ रहा है। चलिए करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन अगर मैं बात करूं तो अगले क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है जी, दिया हुआ है सत्रह उन्नीस बाईस चौबीस सत्ताईस, अगले वाला क्या आएगा? आसानी है, मैं लिखा लिखते लिखते समझ में आ गया। दो तीन दो तीन दो जुड़ेगा उनतीस मेरे पास आंसर आ जाएगा, तो उनतीस इसका राइट आंसर बनने वाला, ठीक है।